नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ हमारे हिमाचल की एक और ऑर्गेनिक सब्जी, जिसे हम kachnar ki sabji या फिर करियाल की कली लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं। अलग-अलग जगह पर इसका अलग-अलग नाम हो सकता है। तो ये आजकल एक पेड़ होता है और उस पर ये लगनी शुरू हो चुकी है। और ये जो कलियाँ होती है, इसकी कली का ही हमने सब्जी या साग बनाना होता है। ये जो फूल इसमें आना शुरू हो जाता है तब इसकी जो है सब्जी नहीं, इसका यूज़ हम रायते में कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी इसका रायता बनता है फूल का। तो इस तरीके की जो ये कलियाँ होती है, इनकी हमने सब्जी बनानी होती है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी, ऑर्गेनिक ये सब्जियाँ होती है। आप ज़रूर ट्राई करना। सबसे पहले तो हम इसे दो तीन पानी अच्छे से वॉश कर लेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट होती है। तो वॉश करने के बाद हम इसे बॉईल करेंगे। आ, सबके यहाँ पर अलग-अलग तरीका बनाने का होता है, तो आज मैं इसका साग टाइप में बना रही हूँ। तो ये वाली जो recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनती है। इससे जो है आपका ये साग है कड़वा नहीं होगा। इसको हम बॉईल करेंगे दो तीन सीटी आने तक। और ये देखिए बिल्कुल इसकी कलियाँ जो है सॉफ्ट हो चुकी है। अब हमने इसको निचोड़ कर लेना है। इसका पानी हम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जो है कड़वा होता है। इससे आपकी सब्जी साग कड़वा हो सकता है, इसलिए इसको हमने हल्के हाथों से दबाते हुए निचोड़ लेना है। और फिर इसको इस तरीके से खोल लेंगे ताकि जो इसकी कलियाँ अलग हो जाए। और आप चाहे तो इसको ऐसे भी बॉईल कर सकते हैं बिना सीटी लगाए। और सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक बॉईल करिए और इसकी सब्ज़ी जो है अलग तरीके से भी आप बना सकते हैं। तो मैंने एक ही बारी में सब सारी सब्ज़ी बॉईल कर दी थी, क्योंकि मुझे इसके नेक्स्ट डे परांठे भी बनाने थे। आप देख ही रहे होंगे कि जो ये पानी है कितना इस काला इसका कलर सा है आया हुआ है। तो ये पानी बहुत ही ज़्यादा <laughs> कड़वा होता है, इसको आप बिल्कुल अवॉइड करिएगा। तो इस तरीके से अगर आप निचोड़ कर बनाते हैं तो आपकी सब्ज़ी कभी भी कड़वी नहीं होगी। चलिए अब तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तड़के के लिए मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है। इसके लिए सरसों का तेल ही यूज़ किया जाता है और तेल जो है थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लिया जाता है, क्योंकि ये सब्ज़ी जो बहुत ज़्यादा सूखी सूखी सी होती है, इसलिए आप तेल थोड़ा ज़्यादा लीजिएगा। और उसमें डाल देंगे दो चम्मच साबुत जीरा और उसके बाद इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का मैंने यहाँ पर प्याज चॉप कर लिया है, प्याज डालेंगे और उसको अच्छे तरीके से भून लेंगे सॉफ्ट होने तक। और जो ये सब्ज़ी है इसमें हमने प्याज और अदरक लहसुन इन्हीं चीज़ों का यूज़ करना है। टमाटर हम इसमें नहीं डालेंगे, इससे जो है इसका टेस्ट बिल्कुल चेंज हो जाता है। जो ये इसका एक पारंपरिक टेस्ट होता है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है अगर आप इसमें टमाटर या कोई और चीज़ ऐड करते हैं। तो अभी हमने जैसे ही प्याज सॉफ्ट हो गया उसमें डाल दिया है अदरक और लहसुन का पेस्ट, और ये भी काफ़ी क्वांटिटी में मैंने लिया है नॉर्मल डे से। उसके बाद दो चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर डाला है और दो चम्मच मेथी दाना डाला है। मेथी दाना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो स्किप कर दीजिए। और एक चम्मच के करीब मिर्ची पाउडर यहाँ पर यूज़ किया है, पिसी हुई मिर्ची, और एक चम्मच नमक डालकर इन सबको हमने अच्छे से पका लेना है जब तक जो है प्याज में हल्का सा कलर आना शुरू ना हो जाए। यहाँ पर बता दूँ कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, पेज पर नए हैं तो पेज को फॉलो करिए। और ये देखिए यहाँ पर अभी मैंने यहाँ प्याज, हरा प्याज जो होता है आजकल हमारे खेतों में काफ़ी लगा है, तो मैं डेली ही इसका यूज़ कर रही हूँ हर सब्ज़ी में। वो इसमें थोड़ा सा डाला है, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर नहीं चाहते तो मत डालिए। और उसके बाद यहाँ पर मैंने डाल दिए हरे मटर, उनको मैंने तीन मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लिया था और ये सॉफ्ट है। अगर आप फ्रेश मटर लेते हैं तो ये वो तड़के में भी पक जाती है, आप उसको इस तरीके से भी डाल सकते हैं। अगर मटर हार्ड है तो उसे आप बॉईल कर लीजिए, फिर इसमें डालिए। तो मटर को डालने के बाद मैंने इसे एक से दो मिनट तड़के के साथ ही कुक किया है। उसके बाद जैसे ही हमारी मटर बिल्कुल परफेक्ट पक चुकी है, उसके बाद हम इसमें जो kachnar है वो ऐड कर देंगे। और इसमें और कोई मसाला हम नहीं डालने वाले हैं क्योंकि इसका अपना ही टेस्ट होता है, तो हम चाहते हैं कि वो टेस्ट इस सब्ज़ी से ना जाए, तो उसके लिए बस इतने मसाले इसके लिए बहुत है। और ये देखिए अभी हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमने इसे लगभग एक से दो मिनट तक ही कुक करना है, ज़्यादा इसे हम नहीं पकाएंगे क्योंकि ये ऑलरेडी बॉयल है। और इस टेस्ट को एनहेंस करने के लिए दो चम्मच यहाँ पर देसी घी के डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, अगर आप चाहते तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ हम तो बाद में भी घी का यूज़ खाने में करते ही करते हैं, तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर कोई घी खाना पसंद नहीं करता बाद में तो आप यहाँ पर दो चम्मच डाल दीजिए और ये परफेक्ट है। तो दो मिनट के लिए हम इस सब्ज़ी को पकाएंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी जो है बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हेल्दी ये सब्ज़ी है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हिमाचल से हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके यहाँ इस सब्ज़ी को क्या बोला जाता है और किस तरीके से बनाया जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय करिए आप भी। बाय बाय दोस्तों।